प्रधानमंत्री कभी नहीं कहे कि हाँ हम इंडिया शब्द से बड़ी खौफ में है या हमको लगता है कि इंडिया शब्द नहीं रहने देंगे, इनके जो गठबंधन का नाम रख लिए। हम आपसे एक बात पूछते हैं कि हम अपने बच्चे का नाम सचिन तेंदुलकर रख देंगे तो क्या सचिन तेंदुलकर की वो सारी काबिलियत मेरे बच्चे में सिर्फ नाम रखने से आ जाएगी? कि हसीन सपने देखने वाले एक हो गए और जो कभी दौड़ के जाते हैं बेंगलोर, कभी दौड़ के जाते हैं मुंबई, कभी दौड़ के जाते हैं दिल्ली के अलग अलग कार्यालय में पार्टी के पास सबसे विनती कर रहे हैं कि हमको संयोजक बना दीजिए, हमको प्रधानमंत्री का कैंडिडेट। लेकिन अब उनका भी निराशा वाली बात होना शुरू हो गया।
News4Nation देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ वंदना। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी संविधान के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं, उसके साथ छेड़छाड़ कर रहे हैं। यह आरोप bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार लगातार लगाते रहे हैं। हालांकि इसमें कितनी सच्चाई है, क्या कुछ है, क्योंकि यह बात तब उठी जब इंडिया गठबंधन बनी, उसके बाद इंडिया शब्द से ज़्यादा विपक्षियों को जो है चोट पहुंची है। विपक्षियों का आरोप है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो विशेष सत्र बुलाए हैं उसमें इंडिया जो शब्द है उस पर जो है कहीं ना कहीं पर हमारे साथ बात करने के लिए हैं लोजपा प्रवक्ता राजेश जी। कैसे देख रहे हैं, आखिरकार क्यों ये इंडिया शब्द से इतना खौफ क्यों है?
देखिए <clears throat> वंदना, मैं साफ साफ बताऊं कि इंडिया शब्द से मुझे या मेरी पार्टी या मेरे घटक दल के किसी भी नेता को किसी प्रकार का परहेज नहीं है और खौफ नहीं है। इंडिया हमारे भारत देश का नाम है और इसका यूज, इसका गलत तरीके से प्रयोग करके कोई आदमी अगर जो लाभ लेना चाह रहा है तो इसको देश के बाकी लोग भी देख रहे हैं। प्रधानमंत्री कभी नहीं कहे कि हाँ हम इंडिया शब्द से बड़ी खौफ में है या हमको लगता है कि इंडिया शब्द नहीं रहने देंगे, इनके जो गठबंधन का नाम रख लिए। हम आपसे एक बात पूछते हैं कि हम अपने बच्चे का नाम सचिन तेंदुलकर रख देंगे तो क्या सचिन तेंदुलकर की वो सारी काबिलियत मेरे बच्चे में सिर्फ नाम रखने से आ जाएगी? कौन है वे लोग जो इंडिया में काम कर रहे हैं, जो अलग अलग घोटाला, अलग अलग किसी न किसी तरह के उन पे आरोप साबित हो चुका है, लगाया नहीं गया, साबित हो चुका है। वो लोग अब एकजुट होकर के और उनका मकसद है नरेंद्र मोदी को रोकना। वो कभी देश के जनता, 140 करोड़ जनता को ये विजन नहीं दे रहे हैं कि हमारा विकास का रोड मैप क्या होगा, हमारा विजन डॉक्यूमेंट क्या है, हम इंडिया गठबंधन जो बना रहे हैं उसमें किन किन बातों पे जोर देंगे। उनका एक लक्ष्य मात्र है नरेंद्र मोदी रोकना। ये देश की जनता को ये क्या ये पैगाम देना चाहते हैं कि नरेंद्र मोदी के रोकने का लक्ष्य लेकर के इंडिया बनाए हैं? तो वो इंडिया बनाए, वो अपने गठबंधन का जो नाम दे। और bihar के मुख्यमंत्री जी तो उनकी बात ही मत कीजिए, देश की जनता देख रही है। 16 साल आप जिनके गोद में रहे, 16 साल जिस छाया में आप बढ़े और आगे बढ़े, आज उसको आप गाली देने से देश की जनता आपको मान लेगी कि आप आ, मतलब इंडिया का बहुत बड़े हिमायती और बहुत बड़े मतलब आप आ, देश की रक्षा करने वाले आप मुख्यमंत्री हैं। जो आदमी बोला मिट्टी में मिल जाएंगे पर भाजपा में नहीं जाएंगे, जो आदमी बोला तेजस्वी को कि क्लैरिफिकेशन नहीं दिए, और इसलिए हम छोड़ करके फिर भाजपा में चले आए। तीन बार इधर आए, तीन बार उधर गए और इनका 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 कोई स्टैंड नहीं है। ये आदमी मुंगेरी लाल के हसीन सपने देखने वाले एक हो गए और जो कभी दौड़ के जाते हैं बेंगलोर, कभी दौड़ के जाते हैं मुंबई, कभी दौड़ के जाते हैं दिल्ली के अलग अलग कार्यालय में पार्टी के पास सबसे विनती कर रहे हैं कि हमको संयोजक बना दीजिए, हमको प्रधानमंत्री का कैंडिडेट। लेकिन अब उनका भी निराशा वाली बात होना शुरू हो गया और उनको कहीं न कहीं निराशाजनक हाथ लगा कि हमको नहीं लोग बनाने देगा और नहीं बनने दिया उनको संयोजक, अब वो ठीक हो जाएंगे।
हम्म। लेकिन लगता है कि जिस तरह से विपक्ष आरोप लगाया, चाहे ललन सिंह की बात कर लिया जाए या फिर कांग्रेस की बात किया जाए, तमाम लोग यही कह रहे हैं कि इन, इंडिया शब्द से बीजेपी में जो है बौखलाहट है, एनडीए जो है वह डर गई है। तो सचमुच में क्या आप लोग डर गए हैं?
क्यों डर जाएंगे? इंडिया में कौन लोग हैं? इंडिया जो घटक दल बना है, I N D I A, India जो बना है, ये घटक दल में कौन लोग हैं?
hmm
वही ललन सिंह है ना, राष्ट्रीय अध्यक्ष, जो मीट भात खिलाए चल रहे हैं अपने लोकल कंस्टिट्यूएंसी में, उनका उनका रोड मैप देश में चलेगा क्या? वही है लालू प्रसाद यादव, जिन पे कौन कौन घोटाले के चार्ज लेकर के, और उन्हीं ललन सिंह के पार्टी के जो प्रवक्ता थे वो बोलते थे जेल का नाम लेकर के, होटवार जेल कैदी नंबर इतना, होटवार जेल कैदी नंबर इतना, आज उनके हिमायती बन गए हैं। इसमें कौन है हेराल्ड वाले, इसमें कौन है? तो इसको तो पूरा देखिए ना जाकर के कि इसमें इंडिया में जो काम कर रहे हैं सब पे चार्ज सीटेड हैं, सब पे आरोप लगा हुआ है, आरोप साबित हो चुकी है, और आप आरोप साबित कोई पार्टी के दल के लोग नहीं किए हैं, बल्कि देश के एजेंसी की है, सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट, ये इस तरह के एजेंसी जो अपने अपने जो संविधान के रक्षक हैं वो इनके ऊपर आरोप लगाए हैं और गठित किए हैं और इनको कहीं ना कहीं एक्यूज किए हैं। और ये लोग कह रहे हैं कि देश की रक्षा करेंगे और ये लोग मतलब संविधान के रक्षा करने वाले लोग हैं। ये अपने बच्चों के भविष्य बनाने के लिए, ये अपने भविष्य सिक्योर करने के लिए नरेंद्र मोदी को रोकना चाहते हैं।
हम्म
नरेंद्र मोदी जो देश में सिर्फ और सिर्फ 140 करोड़ जनता की बात कर रहे हैं, ये लोग अपने बच्चे की बात कर रहे हैं, अपने परिवार का बात कर रहे हैं।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो विशेष सत्र बुलाया है, इससे परेशान क्यों है विपक्ष? आखिर क्यों जानना चाह रहा है, क्यों बुलाया जा रहा है, मुद्दा नहीं बताया जा रहा है, तमाम तरह का आरोप जो है विपक्षियों के द्वारा लगाया जा रहा है।
देखिए, संविधान में जो मान्यता है और संविधान में जो अधिकार है, उसके हिसाब से मुख्यमंत्री कभी भी लेजिस्लेटिव में, असेंबली में कभी भी वो सत्र बुला सकते हैं, उसके वो नेता होते हैं। ठीक उसी प्रकार से पार्लियामेंट में नेता प्रधानमंत्री होते हैं, उनको किसी भी विषय पे बहस करनी हो, किसी भी विषय पे उनको बात करनी हो, तो ये तो अच्छी बात है ना, बात करने विशेष सत्र बुलाया है कि कोई विषय होगा, कोई मुद्दा होगा तो उस पर इससे घबराहट किस बात की है भाई? आज आदरणीय नीतीश कुमार जी को अगर जो जरूरत पड़ेगी कि हमको कोई बिल पे बहस करनी है तो 243 विधायकों को बुला करके वो बहस करेंगे, विधानसभा में भी करेंगे और विधान परिषद में भी करेंगे। तो ये तो अच्छी बात है, बहस होनी चाहिए, मुद्दा पे चर्चा होनी चाहिए, मुद्दा सही रहेगा बिल पास होगा, मुद्दा सही नहीं रहेगा बिल पास नहीं होगा, या जो विषय पे होगा उस पर डिबेट होगा। इससे विपक्षी इतना घबराए हुए क्यों हैं? और दोनों का अपना अधिकार होता है, मुख्यमंत्री का अपने राज्य में अधिकार होता है, प्रधानमंत्री का देश में अधिकार होता है कि अपने पार्लियामेंट में विशेष सत्र या कोई भी सत्र बुला करके चर्चा करे, चर्चा होने दीजिए। क्यों टीका टिप्पणी कर रहा है लोग?
One nation one one election को लेकर तेजस्वी यादव ने कहा कि वन इनकम की भी बात होनी चाहिए।
देखिए तेजस्वी जी क्या बात करेंगे, तेजस्वी जी की बात अब पता नहीं मीडिया क्यों नोटिस करती है। तेजस्वी जी तो अपने बोले थे कि पलटू से भी बड़ा पलटू कोई होगा और झूठा से भी कोई बड़ा, सबसे बड़ा झूठा बाइट कहिएगा तो हम निकाल करके टीवी में दिखा देंगे, मोबाइल में, सबसे बड़ा झूठा तो वो हमारे मुख्यमंत्री हैं। उनके साथ गलबहियाँ मिला करके मज़ा ले रहे हैं, बन गए बिना कुछ किए दिए डिप्टी सीएम, मज़ा मार रहे हैं, अच्छा लग रहा है। वोट पड़ा एनडीए को, कहते थे चोर दरवाजे की सरकार, जब भाजपा के साथ नीतीश कुमार थे तो चोर दरवाजे, आज उसी चोर दरवाजे से आप बन गए ना डिप्टी सीएम। तो आप, हम तो तेजस्वी जी को नोटिस नहीं नहीं लेते। एक समय लगा था कि युवा है, bihar के लिए कुछ अच्छा करेंगे, लेकिन जिस प्रकार से नीतीश कुमार से वो मिले हैं, उनका पूरा क्रेडेंशियल मेरे नज़र में जीरो हो गया। एक दूसरी बात आपको बता रहे हैं कि वन नेशन वन इलेक्शन ये किसी एक व्यक्ति का नहीं बल्कि देश के लोगों का ये इच्छा है। आ, आप स्वयं सोचिए, आप जो रुपया कमाते होंगे दस हज़ार, पाँच हज़ार, पच्चीस हज़ार, पचास हज़ार, उसमें से टैक्सेस दे करके देश को अगर पचास लाख करोड़ रुपया जा रहा है, जिसकी एक मोटी रकम सिर्फ चुनाव में यहाँ चला जाता है। आज असम में है, कल हैदराबाद में होगा, कर्नाटका में होगा, परसों राजस्थान होगा, चौथा रोज, तो ये इस तरह से अलग अलग चुनाव हो रहा है, फिर देश का चुनाव होता है। यानी देश कभी ना कभी हर एक एक महीना, दो महीना, तीन महीना के इंटरवल पे चुनाव के फेज में रहता है। ये अच्छा पहल है, हम नहीं कहते इसको किसी के ऊपर थोप देने के है। अगर ये आता है देश के एक नागरिक होने के नाते, एक पार्टी के कार्यकर्ता होने के नाते, हम स्वागत करते हैं कि ऐसे निर्णय के अकट देश देखिए संक्रमण काल से निकला, जितने बड़े बड़े जो आ, मुद्दा था, चाहे जम्मू कश्मीर की बात हो, चाहे अयोध्या में राम मंदिर बनने की बात हो, चाहे <clears throat> कई सारा चीज़, तो और भी कई सारे जीएसटी जैसे एक कठिन दौर से मतलब फिनेंशियल वाला जो था उससे निकला। तो इन सारी चीज़ों का अगर हो रहा है कहीं ना कहीं सोल्यूशन, तो वन नेशन वन इलेक्शन भी अगर आ जाए, हम लोग हंसते हंसते उसको स्वीकार करिए। और देश हित में ये बात हो रही है तो इससे किसी को इनकार नहीं करने की जरूरत है।
यानी कि आपकी भी पार्टी की तैयारी चल रही है इन तमाम चर्चाओं के बीच।
पूर्ण रूपेण कह सकते हैं कि अगर वन नेशन वन इलेक्शन आता है तो देश के 140 करोड़ जनता बहुत खुश होगी कि उनके पैसे अब जहां लाखों करोड़ रुपया खर्च हो रहा था चुनाव के नाम पे, वहां कुछ हजारों करोड़, कुछ हजार करोड़ रुपया खर्च होकर के बाकी देश हित में और कहीं न कहीं जनहित में वो पैसा जाएगा।
बहुत बहुत शुक्रिया बात करने के लिए। तो आपने सुना कि क्या कुछ कहना था लोजपा प्रवक्ता राजेश जी का, जिन्होंने कहा कि विपक्ष का काम है सिर्फ सवाल खड़ा करना और देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बेहतर काम कर रहे हैं। आने वाले 2024 में इन विपक्षियों को जनता बेहतर जवाब देगी। इस खबर बस इतना ही, बने रहिए News4Nation के साथ। धन्यवाद।